नमस्का दोस्तों आसा करता हो सब लोग ठीक तक हो और आपके साथ आपका बर्ड्स भी ठीक तक है दोस्तों मैं आज बहुत खुश हूँ कि मेरा फिंच बर्ड का जो फार्म है वो लगबग रेडी हो गया है थोड़ा सा काम बाकी है वो भी कुछी दिनों में कंप्लिट हो जाएगा तो मैं आज पहली बार इस फार्म को आप लोगों को दिखाने के लिए ले जा रहा हूँ इस फार्म के बारे में कुछ बाते हैं जो मैं आज आप लोगों से शेयर करूँगा जो भी बर्ड लवा है सबी का एक ग्रीम होता है कि एक अच्छा सा बर्ड फार्म हो या फिर एवियरी हो जहाँ पर बर्ड को वो अच्छे से रख सके जिससे के bird को भी सुकून मिले जहां पे वो रह रहे हैं वहाँ पर वो अच्छे से रह सके और खुद को भी सुकून मिले कि नहीं मैं ऐसा कुछ बनाया हूं bird के लिए जिसको देखकर मुझे बहुत खुशी हो रहा है और मैं दाबे के साथ कह सकता हूँ कि आपका भी एक ड्रीम है कि मेरा भी एक ऐसा फार्म हो तो मेरा भी एक ड्रीम था कि दस साल से मैं सोचता था कि मेरा भी एक ऐसा फार्म हो और आज मेरा जो ये ड्रीम है काफियत तक पूरा हुआ है मेरा जो पहला वाला फार्म था वो बहुत ही छोटा था अभी प्रॉब्लिम के बावजूद भी मैं उसको टिका के रखा बर्ड को अच्छे से रखा देख भल किया और उसी का नतीजा आज ये है मेरा जो भी कुछ है आज सभी बर्ड की वज़े से तो दोस्तो आज जो नीचे वाला जो बर्ड था मतलब पहले वाला जो फार्म था उसका जो सभी बर्ड था वो आज उपर को मैं यहाँ पर छद में लेके आया हूँ पुराना जो फार्म था वहाँ पर देड़ सो पेर बर्ड था और यहाँ पर अभी 180 पेर बर्ड रखा हुआ है और मैं अभी चाहू तो 20 पेर और भी लगा सकता हूँ मतलब कि 200 पेर का कैपसिटी वाला रूम अभी यह है कुछ पुराना केज है जहाँ पर मेरा पापा पहले कोकटेल पालता था लाब बर्ड पालता था तो वो केज मैं यहाँ पर रखा हूँ यह सब केज बहुत तरह जगा लेता है कि यह सब बर्ड साइज में भी बड़ा होता है इसलिए इसका केज का भी साइज भी ज्यादा है तो मेरा जो यह फार में इसका जो लेंथ है वो है 25 स्पीट बाई 18 फीट मतलब के 4500 स्क्वाइर फीट और इसका जो हाइट है वो है 11 फीट इस घर में 8 विंडोज है मतलब जो खिरकी है वो 8 है और सभी नेट से कौवर किया हुआ है और उपर में भी कुछ वेंटिलेशन है जो के पूरा घर को मिला के दस वेंटिलेशन का जो होल है वो उपर है जो वेंटिलेशन का होल है उसका माप है एक फूट बाई दो फूट और वेंटिलेशन जो होल है वो तोटल दस है और वो भी सब नेट से कवर किया हुआ है तो वीडियो में आप पहले से ही चुके होगे कि बाहर कुछ बर्ड खुला घूम रहा है वो सब जाइंट और जम्बो फिंच का पेर है लगबक 15 पेर जो है बर्ड है यहापर छोड़ा हुआ है इतने बड़े घड में 15 पेर तो कुछ ब्रांचेस लगा दिया हूँ मैं जहाँ पर बर्ड बैठता है कुछ पे अच्छा लगेगा उपर यहाँ पर मैं कुछ मानी प्लैंट का जो पेड़े वो भी लगाया हूँ यह जो पेड़े वो यह बहुत ही टफ होता है थोड़ा सा पानी मिल जाए उससे ही इसका काम चल जाता है यह जिन्दा रहता है इसलिए यह सब पेड मेहने लगाया है तो यहाँ पर तो दो बकेट है जहाँ पर मेरा मेल वाम फार्मिंग होता है और उसके साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हो वेंटिलेशन लगाया हुआ है और यह चीज बहुत ही जरूरी है क्योंकि वेंटिलेशन एक ऐसा चीज है जिससे के हवा आता जाता रहता है बाहर का और इससे की घर का जो इंवार्मेंट है वो अच्छा रहता है जहाँ पर देखो सब प्यार ले रहा है बड़ केज के उपर भी बैटा है कुछ जहाँ पर देखो सब रात हो गया है इसलिए खुद कुद का जो सेल्टर है वो ले रहा है जहाँ पर पेड के उपर कुछ तो यह सब चीज देखने में भी अच्छा लगता है दोस्तों इसको मैं इसके तरह ही रहने दूंगा यह खुद की तरह जो बड़ा घर है यहाँ पर स्प्लाई करेगा अपनाने स्कूद बनायागा और ब्रीड भी खुद करेगा इससे मैं कुछ छेरचा नहीं करूंगा इसक तो नैचरली रहने दूंगा जहां पर देख सकते हो तो फिंच नीचे उतर कर कुछ खा रहा है तो अभी तो रात है अभी रात का लगभग नौ बजा है नौ या साड़े नौ बजा है तो मैं दिन में भी एक अच्छे से वीडियो बनाऊंगा जहां पर मैं और भी जो यह जो बाते हैं वो आप लोगों से शेयर करूँगा आपको अगर कुछ क्वेस्टेन रहे इस फार्म रिलेटेट जो आप जानना चाते हो तो आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में कह सकते हो मैं रिप्लाई करूँगा मिलते हैं नएक स्टूडियो में तब तक के लिए बाई